नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एक safest monthly option strategy का, जिसमें आपको zero risk है और ये वर्किंग पीपल के लिए भी बहुत ही बढ़िया है। इस ट्रेड को आपको लेना है निफ्टी की मंथली ऑप्शन में फर्स्ट और second trading day of the month में। ये जो ट्रेड है कोई भी मार्केट कंडीशन में काम करेगा, चाहे बुलिश मार्केट हो, बेयरिश मार्केट हो या फिर रेंज बाउंड मार्केट हो। इसमें कोई भी तरीके के technical analysis और chart reading का भी जरूरत नहीं है। आइए जान लेते हैं लेग्स। पहले आपको बाय करना है one lot put option monthly में 1000 points out of the money जाके, फिर सेल करना है दो लॉट पुट ऑप्शन मंथली में 1100 points out of the money जाके, फिर बाय करना है one lot put option monthly में 1200 points out of the money जाके, फिर सेल करना है two lot put option monthly में 1300 point out of the money जाके। ये सब स्पॉट प्राइस से मैं बता रहा हूँ। फिर कॉल साइड में बाय करना है वन लॉट मंथली में 500 points out of the money जाके, और आखिरी में सेल करना है one lot call option monthly में 600 point out of the money जाके। ये करने के बाद आपका एडजस्टमेंट मैं बता देता हूँ, तो मार्केट अगर साइडवेज रहता है या फिर मार्केट गिरता है अप टू 1300 पॉइंट्स आप प्रॉफिट में रहोगे। अगर मार्केट उससे भी ज़्यादा क्रैश करे, जो कि बहुत ही बहुत ही रेयर सिनेरियो में होता है, ब्लैक स्वान इवेंट में होता है, तो जैसे ही जो हिल टाइप एरिया बनेगा, जो कि मैं बाद में दिखाऊंगा, वो जो हिल टाइप एरिया बनेगा उसको जैसे ही मार्केट क्रॉस करता है तो आपको ट्रेड को स्टॉप लॉस से क्लोज कर देना है। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है। और एक और आखिरी में एडजस्टमेंट आपको करना है, मार्केट अगर रेंज में रहा लास्ट वीक तक, जो आपको रेंज मिलेगा, तब आपको क्या करना है, लास्ट वीक का जो मंडे है सुबह 10 बजे आपको बाई करना है दो lot put option 50 points in the money from trade number 4। तो जो आपने सेल किया था ट्रेड नंबर 4 में 1300 points out of the money, उससे 50 पॉइंट्स इनसाइड जाके आपको बाइंग करना है। तो चलिए अभी स्टॉक मॉक में जाते हैं और देखते हैं इस ट्रेड को कैसे आपको डिप्लॉय करना है। तो हम लोग इसको मई मंथ में जो है बैक टेस्टिंग करेंगे, तो लगभग मई सेकेंड को आ जाते हैं, जो कि फर्स्ट ट्रेडिंग डे है मंथ का, सुबह 11 बजे। स्पॉट प्राइस जो है लगभग 22,700 पे है, तो हम लोग थर्टीएथ मई की एक्सपायरी सेलेक्ट कर लेते हैं। तो 22,700 से हम लोग 1,000 पॉइंट्स नीचे जाएंगे पुट साइड में, तो 21,700 पे हम लोग वन लॉट बाई करेंगे, फिर 21,600 पे हम लोग दो लॉट सेल करेंगे, फिर 21,500 पे वन लॉट बाई करेंगे और आखिरी में 21,400 पे हम लोग जो है दो लॉट सेल कर रहे हैं। तो ऐसा कि मैंने आपको बताया था उस वे में मैंने पुट साइड में जो है strategy डाल दिया है। अभी कॉल साइड का strategy था 500 पॉइंट्स हमें जाना है, तो 23,200 में जाके वन लॉट बाई करना है और जो है twenty three thousand twenty three thousand three hundred पे हमें जो है वन लॉट सेल करना है। तो ये अपना जो है strategy बन गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एस्टिमेटेड मार्जिन लगभग 1.13 लाख का है जब आप इस ट्रेड को स्टार्ट करोगे, और breakeven देख सकते हो नीचे की तरफ 21,380 है। और ये जो हिल है ये आपको याद रखना पड़ेगा, हिल के ऊपर अगर मार्केट चला जाता है और ये क्रॉस कर जाता है ये हिल, तो फिर आपको इस ट्रेड को क्लोज कर देना है, जो कि बहुत ही रेयर टू रेयर सिनेरियो में होगा। तो इसको भी बैक टेस्टिंग हम लोग शुरू करते हैं, आराम से देखते हैं कि कैसे मार्केट परफॉर्म करता है। मार्केट अभी आप देख सकते हो कि मई मंथ में धीरे धीरे नीचे आ रहा है। तो जैसे नीचे आ रहा है आप देख सकते हो आपका लॉस बढ़ रहा है, पर आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको वेट करना है। अगर हिल के ऊपर उठे तभी आपको कुछ करना है। यहाँ पे देख सकते हो नीचे गिरने के बाद मार्केट जो है रिकवरी मोड में आ गया है और मार्केट जो है रिकवर कर रहा है। तो हमें वेट करना है कि लास्ट वीक का मंडे तक, लास्ट वीक का जो एक्सपायरी है उसका मंडे तक वेट करना है। तो सुबह मंडे को यहाँ पे मैं थोड़ा पीछे आ जाता हूँ, सुबह दस बजे लगभग जो है मार्केट का सिचुएशन ये है। हमें क्या करना है, जो हमने 21,400 पे दो लॉट सेल किया था उससे 50 points out of the money जाके हमें जो है बाइंग करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे दो लॉट हमने बाइंग कर दिया। तो जैसे ही हमने बाइंग किया है आपका जो पूरा strategy है वो नो लॉस strategy बन गया है। इस strategy में आपको ज़ीरो लॉस होगा अभी, और आपका एस्टिमेटेड मार्जिन भी बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है। तो अप्रॉक्सीमेटली आप मैक्सिमम इस strategy से कमा सकते हो 5.7% तक, बहुत ही ईजिली। तो आशा करता हूँ ये strategy आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया Premium Strategies जानना है जो कि वर्किंग पीपल के लिए बहुत ही बढ़िया है, तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे करते हैं ख़त्म।